Hello everyone and welcome to educaptain. So यार going places की बात करूंगा, summary इस चैप्टर की कंप्लीट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इसके बाद कोई वीडियो उठा के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, प्रॉपर सारी चीज़ें करवा दूंगा। यार देखो स्क्रीन के ऊपर आज मैं जितने क्वेश्चंस करवाऊंगा ना, अगर आपके पास एक या फिर दो दिन है सिर्फ इतने ही क्वेश्चन करके चले जाना। अगर तीन या उससे ज़्यादा समय है आप लोगों के पास तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक PDF डलवा रहा हूँ, जाके वो क्वेश्चंस और कर लेना, बेड़ा पार है आप लोगों का। बाकी यार देखो आप लोगों की प्रॉपर कंप्लीट इंग्लिश लैंग्वेज की जो प्रिपरेशन है इसी चैनल के ऊपर मैं करवा रहा हूँ। आपको ये जो एक्सेल का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डलवा रहा हूँ। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूरा करवा चुका हूँ, राइटिंग सेक्शन प्रॉपर पूरा कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद हर एक चैप्टर जो है उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, summary की वीडियोज प्रॉपर एक्सेल के अंदर लिंक के साथ जो है लगा के दी हुई है, ये वाली एक्सेल जो है जरूर देख लेना। सो चलते हैं यार अपने चैप्टर के ऊपर। तो यार देखो अगर मैं इस चैप्टर की बात करूं तो इस चैप्टर में एक कैरेक्टर है हमारा सोफी, और ये चैप्टर जो है ना आप लोगों का ये बताता है हमारे डे ड्रीमिंग के बारे में, सपने देखने का। यार देखो जब हम सो के उठते हैं ना तो हमारे पास दो तरीके की चीज़ें होती हैं, या तो सो के उठें और थोड़ा बहुत समय हमें जो मिलता होता है सुबह के समय में हम लेटे लेटे बस सपने ही सजाते रहें, या फिर दूसरा स्टेप ये होता है कि भाई उठे, जो सपने देखे उनको साकार करते रहें। अब वो हर रोज़ ना ईश्वर हमें मौका देता है कि भाई क्या करना है तुझे, या तो तू उस लेटा रहे, और हालांकि जब हम लेटते हैं तो वो सपना देखने में मज़ा बहुत आता है, चीज़ें बहुत आसान सी दिखती है, पर जब हम दूसरा रास्ता अपनाते हैं वहाँ पे कठिनाई ज़रूर आती है, बट यकीन मानना सुकून लास्ट में वहीं मिलेगा आप लोगों को। तो यस ऐसा ही एक कैरेक्टर जो है इस चैप्टर के अंदर है हमारी, that is Sophie. Sophie क्या है भाई, सपने सजा के रखती है अपने कि मैं जो है मैं ये करूँगी, मैं वो करूँगी, तो वो बहुत ही अनरियलिस्टिक सपने देख रही होती है। तो एक बार थीम पढ़ते हैं, और ये थीम जो है आपको बेसिकली जो क्या करता है, जो आपके 12 और 13 नंबर पे जो आपके पैरेलल बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, लॉन्ग आंसर्स जो आते हैं, उसके अंदर बहुत हेल्प करता है, क्योंकि वो आपको बोलता है कि मान लो आप सोफी होते तो सपना देखना आपको कैसा लगता है, ये वो करके जो है क्वेश्चंस वो पुट कर देता है आप लोगों का। तो देखो in the story we see Sophie the main character always lost in day dreams. वो हमेशा अपने दिन के अंदर तो सपने बुनते रहते होते ना, हम भी लेटे लेटे कभी कभी सोचते रहते हैं मेरे ख्यालों की मलिका, है ना, वही वाले सपने ऐसे जो है यार तुम्हारे एज के अंदर तो सब यही सपने देखते हैं, ठीक है। तुम्हारे एज क्या, मेरी भी एज वही है ऐसे, ठीक है, यंग हूँ मैं तो तुमसे ज़्यादा। देखो where she imagines having a lots of money, ठीक है, and meeting her idol Danny Casey, ठीक है। तो इस चैप्टर के अंदर जो है जो हमारी सोफी है वो सपने सजाती है कि यार मैं बहुत बड़ी जो है एक फैशन डिज़ाइनर बनूंगी, मैं अपना बुटीक खोलूंगी, ठीक है, बहुत सारा पैसा होगा। तो ये अपनी इमेजिनेशन के अंदर हमेशा खोई रहती है, वो रियल वर्ल्ड के अंदर नहीं आती, क्योंकि उसको उस इमेजिनेशन के अंदर बहुत अच्छा लगता है। और जो है एक फुटबॉल प्लेयर होता है डैनी कैसी, वो अपना इस चैप्टर के अंदर जो है वो भी सपना देख लेती है कि मैं डैनी कैसी से मिली थी, मिली विली कुछ भी नहीं होती है, पर सपना सजा लेते हैं कि मैं डैनी कैसी से मिली थी। अपने भाई को भी स्टोरी सुना देती है कि मुझे वो मिला था वहाँ पे, वो जो अपनी शॉप खोलना चाह रहा था, मैं उससे ऑटोग्राफ लेना चाह रही थी लेकिन उसके पास भी पेन नहीं था, मेरे पास भी पेन नहीं था, अब वो मेरे से मिलने आएगा, मेरे लिए मेरे को डेट के लिए बोला है, ठीक है। इसी तरीके से जो है कहानी गढ़ लेती है। This shows how adolescence can get lost in their fantasies, ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। This shows how adolescents can get lost in their fantasies and look up to someone they admire, ठीक है। यहाँ पे जो एडोलसेंस एज के अंदर जो हम सपने सजाते हैं वो, और किसी को अगर हम एडमायर करते हैं तो उसके कितने सारे सपने हम जो सजा लेते हैं, वो एक्चुअल में सारी चीज़ें जो है वो इस चैप्टर के थ्रू आपको बताने की कोशिश की हुई है, ठीक है भाई। अब पूरे चैप्टर को कायदे से एक एक करके समझ लेते हैं। देखो यार, यहाँ पे मेजर कैरेक्टर हमारी सोफी है, उसकी फ्रेंड थी एक जैंसी, ठीक है। ये दोनों जो है टीनेजर्स थी और स्कूल गर्ल्स थी और क्लासमेट्स थी अपनी, ठीक है, फ्रेंड्स थे अच्छे बढ़िया। तो सोफी जो है डेली अपना मतलब हमेशा वो सपने देखती रहती थी, दिन के सपने होते ना कि भाई दिन में तो सपने मत देख, कम से कम वही वाली बात हो गई। तो she declare that she was going to have a boutique, वो एक डिक्लेयर कर देती है कि भाई मैं जो है आगे अपना बुटीक वगैरह खोलूंगी, ठीक है। जो जैंसी थी वो बड़ी प्रैक्टिकल पर्सन थी, वो उसको रिमाइंड देती थी हमेशा से कि भाई हम जो है पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं और ऐसे बड़े सपनों के लिए हमें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो जो जैंसी होती है उसे एडवाइस करते हैं कि भाई तो थोड़ी सी सेंसिबल बन, right. She knew that both of them were marked for the biscuit factory after they pass out from the school. उन जैंसी को पता होता है कि भाई हम जो है बहुत ही ज़्यादा मिडिल क्लास लोग हैं, हम उतना ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारे पास उतने नॉलेज नहीं है, हमारे पास उतने पैसे नहीं है, तो हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपने बिस्किट वाली फैक्ट्री के अंदर ही जाके काम करेंगे, ऐसा जैंसी जो है वो कहती है उसको, ठीक है। Sophie holding fast for her fantasy went on to say that she would find money by working as manager और एन एक्ट्रेस और एन फैशन डिजाइनर, ठीक है। तो सोफी जो है बोलती है कि भाई मैं अपनी फैंटेसी बताती है कि भाई मैं जो है बहुत सारे पैसे कमाऊंगी, मैनेजर बन जाऊंगी, एक्ट्रेस बन जाऊंगी, फैशन डिजाइनर बन जाऊंगी। और उसको जैंसी बोलती है कि ऐसी तेरे को कोई मैनेजर रख लेगा क्या, जाते कोई तेरे को मैनेजर रख लेगा क्या, वही वाली बात है। अब घर पे क्या होता है, at home her father try to put an end to her dream saying that she should first think of buying a decent house. देखो यार, वो घर पे जाके जो है अपने पापा को भी बोलते हैं कि मैं जो है बुटीक खोलूंगी, मैं जो है एक फैशन डिज़ाइनर बन जाऊंगी, मैं जो है एक मैनेजर बन जाऊंगी, तो उसके पास मेरे पास बहुत सारा पैसा आ जाएगा। तो उसके पापा बोलते हैं कि भाई तो सबसे पहले तेरे पास पैसा आएगा ना तो एक डिसेंट घर खरीदो। इसका मतलब ये है कि उनके पास वो डिसेंट घर भी नहीं है अभी, समझ रहे हो, ठीक है। Sophie could open her heart only to Gough. देखो यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, गॉफ जो है वो उसका भाई है, ठीक है। सोफी जो है हमेशा अपने दिल की बात है अपने भाई से ही करती है। Her elder brother who was an apprentice mechanic, जो कि एक मैकेनिक होता है, ठीक है, अपना बाइक वाइक जो ठीक करता है वैसा मैकेनिक होता है। Sophie wished Gough would allow her to share his experience and thoughts with him. He was reserved by nature unlike his sister. देखो यहाँ पे उसका भाई जो होता है वो मैकेनिक होता है, वो अपने भाई के बारे में भी कहानी बना लेती है कि मेरा भाई जो है वो ज़्यादा बात बात नहीं करता, किसी से कुछ बोलता नहीं है, शायद ये अपनी अलग ही दुनिया में होता होगा, ये ब्लैक जैकेट में जाता होगा बाहर, ये पता नहीं कितने मज़े से, इसके पास बहुत पैसा होगा। ऐसी वो देखो ना कितना ज़्यादा सपना देख लेता, आपको भी लगेगा कभी कभी जब अगर आप चैप्टर पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि भाई यार क्या पागल लड़की है, समझ रहे हो, इतनी मनगढ़ंत कहानियाँ जो है वो बना लेते, लेकिन वो अपने दिल की बात हमेशा से अपने भाई से ही करते है, गॉफ से ही करते है, क्योंकि उसको लगता है कि उसका भाई उसकी जो है बातें सुनते हैं, बाकी तो सब उसको नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि बाकियों को तो सेंस आ जाता है ना कि ये झूठ बोल रही है सच बोल रही है, ठीक है। She shared with Goff her chance of meeting with Danny Casey. देखो डैनी कैसी क्या है, एक यंग फुटबॉल प्लेयर होता है जो कि उसके भाई का भी बहुत फेवरेट होता है, उसका भी बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है। तो वो एक मनगढ़ंत कहानी बता देते अपने भाई को कि भाई हाँ मैं जो डैनी कैसी से मिली थी, उसके फादर जो है, जो कि एक उसके फादर भी बड़े फुटबॉल के जो है वो प्लेयर वो फैन होते हैं, did not like her make believe world, ठीक है। वो उसका जो है जो अब वो सपना देखते हैं ना, जो जिस तरीके से वो सपना देखती है और जिस तरीके से वर्ल्ड को देखती है, उसके पापा को वो चीज़ पसंद नहीं आती कि ये क्या पागल सी लड़की है, ठीक है। Sophie confided in Goff that Danny Casey had asked her to meet him next week. देखो वो अपने भाई को ये तक बोल देती है कि भाई जो डैनी कैसी जो कि बहुत ही फेमस है, वो कहते हैं कि मुझे उसने बोला है कि नेक्स्ट वीक जो है वो आप आके मिलना। हालांकि उसका भाई जो है उस पर बिलीव नहीं करता, उसको पता होता है, बट स्टिल वो उसकी हाँ में हाँ मिला देता है। On Saturday Sophie's family went to watch a football match. एक बार क्या होता है कि सैटरडे को वो जो फुटबॉल मैच देखने जाता है, उसकी फैमिली, उसकी मदर नहीं जाती, उसके फादर, उसका भाई गॉफ और जो हमारी सोफी है वो जाती है, ठीक है। यूनाइटेड वॉन 2-0, जो यूनाइटेड होती है वो 2-0 से, मतलब 2-0 से यूनाइटेड के 2 होते हैं और बाकी सामने वाली टीम के 0 होते हैं, उससे जीत जाती है। केसी जो होता है वो second drove in the second goal. Casey जो है वो एंड के अंदर बड़ा मस्त गोल मारता है और पूरा जो क्राउड होता है वो बड़े ही शाउटिंग वाउटिंग जो है वह सब करने लग जाता है। Ignoring Goff warning Sophie waited for Danny Casey in the quiet area by canal. देखो क्या होता है, वो क्योंकि अपने भाई को बोल देती है कि भाई मैं जो है डैनी कैसी से जो है वो अगले हफ्ते मिलूंगी, उसका भाई बोलता है कि रहन दे, डैनी कैसी तेरे से मिलने नहीं आएगा, तो बात मान जा। बट वो फिर भी जो है उन, अब देखो वहाँ पे क्या होता है, उनके आसपास ना कनाल होते हैं, कनाल के रास्ते होते होते वो एक शांत एरिया के अंदर चली जाती है और जो है वो ट्रीज़ के नीचे एक बेंच लगा होता है, वहाँ पे जाके बैठ जाती है। अब वहाँ पे जाके बैठ के वो इमेजिन करती है कि डैनी कैसी आ रहा है, वो देखो वहाँ से चलते हुए आ रहा है, बड़ी खुश होती है। वो अंदर ही अंदर इमेजिन कर रहा है जैसे कि तुम उसको सोच के खुश होते हो कि हाँ मैं, वो और हम, हमारा साथ और खुशियाँ, वैसे ही समझ रहे हो। फिर जो है वहाँ पे सोफी को रियलाइज़ होता है कि नहीं वो नहीं आ रही है, वो डैनी कैसी जो है वो नहीं आ रहा है। बट फिर भी उसके बाद भी जो है वो अब वो इमेजिन कर लेती है कि भाई वो नहीं आ रहा है, वो कितनी उदास है, वो उससे बात नहीं करेगी। देख रहे हो किस लेवल पे इमेजिनेशन लेके जा रही है वो। तो ये चैप्टर एक्चुअल में यही है कि भाई एडालसेंस के अंदर जो है वो इमेजिनेशन किस एक्सटेंड तक जाती है, ठीक है, यंग चिल्ड्रंस की, ठीक है। She was lost in the thoughts of Danny Casey, she imagine him coming and talking to her. वो बिल्कुल इमेजिन कर लेते कि हाँ भाई वो आ रहा है, मेरे से बात कर रहा है, समझ रहे हो। She waited for him for a long time, वो उससे उसके लिए बड़ा लंबे समय तक वेट करती है, एक्चुअल में वेट करती है, ठीक है। She knew he wouldn't come, she was sad and disappointed, it was only wishful thinking, ठीक है, ये सिर्फ एक विशफुल थिंकिंग थी, उसको पता भी था कहीं ना कहीं कि वो नहीं आएगा। However she imagine once again her earlier chance meeting with him and also another vision of him scoring the goal.
Amidst thunderous applause. देखो देख यहाँ पे क्या बोलती है वो एंड के अंदर भी जो है वो एक बार फिर से इमेजिन कर लेती है वही सारा सिनेरियो कि भाई वो फिर से गोल मार रहा है और लोग उसको बड़ा जो है उसकी प्रशंसा कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है एंड के अंदर भी इमेजिन करते हैं। तो मतलब ये पूरा चैप्टर जो है इमेजिनेशन के बारे में ही है सारा, ठीक है। बाकी अभी मैं कुछ क्वेश्चंस लूँगा, आपको बिल्कुल ढंग से क्लियर हो जाएगी सारी चीज़ें। कहते हैं Jancy is just as old as Sophie, ठीक है, but is very different from her. कहते हैं ये दोनों जो है सेम एज के हैं बट दोनों के अंदर फर्क बहुत है। Bring out the contrast between the two friends citing relevant instances from the story Going Places, ठीक है। हमें जो है स्टोरी की रेफरेंस लेके दोनों के बीच में डिफरेंशिएट बताना है कि वो दोनों कितने अलग अलग है। Sophie and Jancy were classmates and friends, ठीक है, दोनों जो है क्लासमेट्स थे और दोस्त थे। They both came from the families with not much money, दोनों ही ऐसे फैमिली से आते थे जिनके पास ज़्यादा पैसा नहीं, मतलब मिडिल क्लास फैमिली से आते थे, बट फिर भी they were quite different. Then उसके बाद भी वो दोनों जो है बहुत अलग थे। Sophie likes to daydream a lot, Sophie जो है वो हमेशा दिन में सपने देखा करती थी, while Jancy is practical, Jancy practical थी। Sophie loves to imagine things and doesn't want to face reality. Sophie जो है वो हमेशा अपने सपनों की दुनिया में रहना चाहती थी और वो अपनी रियलिटी को फेस ही नहीं करना चाहती थी। She dreams about having her own boutique shop, वो ड्रीम कर लेते कि उसकी खुद की बुटीक शॉप होगी। ध्यान रखना ये वर्ड्स लिखने ज़रूरी है, बुटीक शॉप होनी ज़रूरी है, ठीक है। वो जो है एक एक्ट्रेस बनना चाहती थी, ठीक है, वो एक फैशन डिज़ाइनर बनना चाहती थी। और यहाँ पे एक चीज़ और भी लिख लेना, ठीक है, एंड मैनेजर भी लिख लेना, ठीक है, मैनेजर भी लिख लेना भाई यहाँ पे, ठीक है। Jancy however is very realistic, Jancy बहुत रियलिस्टिक थी। She know that they are not likely to achieve big things because they don't have much money and experience. उसे पता था जेंसी को कि भाई ये सारी चीज़ें अचीव नहीं करने वाले क्योंकि उनके पास ना ही एक्सपीरियंस और ना ही बहुत सारा पैसा है, ठीक है। She tell Sophie to be sensible and not have unrealistic dreams. वो जो है सोफी को बोलती थी कि भाई तू सेंसिबल बन और ऐसी अनरियलिस्टिक ड्रीम मत देख, ऐसी सपने मत देख जो कि रियली नहीं हो सकते। Sophie and Jancy act differently, दोनों ही बहुत डिफरेंटली एक्ट करती थी, ठीक है भाई, बात है समझ में। चलो जी next question, why did Sophie enjoy living in the world of dreams? क्यों सोफी जो है अपने वर्ल्ड ऑफ ड्रीम्स के अंदर रहना पसंद करती थी? Describe some of her dreams, उसके कुछ सपने जो है डिस्क्राइब करने। Sophie loves to daydream like many girls her age, ठीक है। सोफी जो है वो दिन में सपने देखा करती थी जैसे कि बाकी लड़कियां भी उस एज के अंदर करती है, ठीक है। It helps her escape from her ordinary life. उसको वो क्यों पसंद करती थी? क्योंकि उसकी जो बड़ी आम सी जो जिंदगी है ना, उससे वो उसको बड़ा दूर ले जाती थी, ठीक है। वो सारी चीज़ें उसको दूर ले जाती थी, उसको स्पेशल फील होता था उसके अंदर, ठीक है। In her dreams she imagine a perfect life with all the things she wants and people she admires, ठीक है। वो अपनी सपनों की दुनिया के अंदर जो है वो एक्चुअल में वो बड़ी आरामदेह, बड़ी कंफर्टेबल लाइफ जीती है जो कि वो हमेशा से सोचती है और वही उन्हीं लोगों के साथ होते हैं जिसको वो हमेशा से एडमायर करती है, right.
Then she dreams of having her own boutique shop, ठीक है, own boutique shop, being an actress और being a fashion designer. Again मैं कह रहा हूँ यहाँ पे ना कॉमा मार के यहाँ पे मैनेजर जरूर लिखना, हमेशा मैनेजर जरूर लिखना भाई, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है, इसके अंदर मिसिंग है। Sophie is confident that she will fit into a big world outside her current life. Actually जो है ना सोफी को लगता है कि यार ये मेरी जो बाहर की जो दुनिया है ना उसके अंदर मैं जाके बिल्कुल फिट हो जाऊंगी, ठीक है, जो सपने में देख रही हूँ उसको लगता है कि बाहर भी ऐसी ही दुनिया होगी, मुझे जो है यहाँ से जो है वो बाहर निकलना है और मैं बिल्कुल उसके अंदर फिट हो जाऊंगी। She even dreams of meeting her favourite football player Danny Casey and goes as far as planning a date with him. वो मतलब इवन ये तक ड्रीम कर लेती है कि जो एक फेमस फुटबॉल प्लेयर है डैनी कैसी, वो उससे भी मिल लेती है और उनके उसके साथ इनफैक्ट एक डेट भी प्लान कर लेती है। In her fantasy world Sophie jumps from one dream to another quickly. Sophie जो है अपने फैंटेसी वर्ल्ड के अंदर एक ड्रीम से दूसरे ड्रीम पे तुरंत क्विक जो है वो जंप कर जाती थी, ठीक है, जैसे कि वो तुरंत जो है पहले तो इमेजिन कर रहे हैं कि वो जो है डैनी आ रहा है, उससे बात कर रहा है, उसको अच्छा लग रहा है, फिर एकदम से वो तुरंत जो है स्विच कर जाती है कि नहीं वो नहीं आया, अब मैं उससे नाराज़ हूँ। तो ये अपनी प्रॉपर इमेजिनेशन के अंदर होती थी। नेक्स्ट देखो, has Sophie met Danny Casey? क्या सोफी डैनी कैसी से मिली थी? What details of her meeting with Danny Casey did she narrate to her brother? ठीक है, वो किस तरीके की मीटिंग बताते कि वो क्या बताते कि वो डैनी कैसी से कैसे मिली थी और उसने क्या अपने भाई को बोला था, ठीक है। एक्चुअल में जब ये चैप्टर मैं मेरे टाइम पे पढ़ रहा था तो मैं पढ़ते पढ़ते मुझे ये चीज़ ये मुझे फील हो रही थी कि यार काश एंड में ऐसा हो जाए कि वो जो है डैनी कैसी से सच में मिली हो या उसका सपना सच हो जाए, बट ऐसा नहीं होता, ठीक है। चलो भाई, Sophie never really met Danny Casey, ठीक है, वो बिल्कुल नहीं मिलती उससे। It was all just a story she made up in her imagination. ये सारी एक स्टोरी होती है जो कि वो अपनी इमेजिनेशन के अंदर बनाती है। She told her brother that she saw Danny at the arcade while she was looking at clothes in the shop window. वो कहते हैं वो उसे आर्केड के अंदर मिला था। आर्केड क्या होती है? कुछ ऐसी जगह होती है, ठीक है, जैसे अब आपने दिल्ली के अंदर कैनॉट प्लेस देखा है, एक बार ना दिल्ली के अंदर कैनॉट प्लेस देखना, वो वाइट वाइट सी जगह होती है, उसके अंदर जो है वहाँ पे सारे शॉपिंग की दुकानें वगैरह जो है वो लगी होती है, ठीक है। तो उसको आर्केड कहते हैं। वो कहते हैं कि मैं ऐसे जो है डैनी कैसी से वहाँ पे मिली थी जब मैं अपने शॉपिंग विंडो पे कपड़े वगैरह देख रही थी। वो क्या बताते हैं कि she described him as having kind, वो बड़ा ही काइंड है, वो बड़ा दयालु सा है, ऐसे बताते हैं। उसकी ग्रीन आंखें हैं और ज़्यादा टॉल नहीं है, ठीक है, जैसे लोग उससे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ज़्यादा टॉल नहीं है, वो अपने भाई को ऐसे बताती है। Sophie even said she asked him for his autograph. वो उसको बोलती है कि अपने भाई को कि मैंने उसको ऑटोग्राफ के लिए जो है वो बोला था, but they didn't have paper और पेन, बट हमारे पास उनके पास भी जो है पेन और पेपर नहीं था। Sophie's imagination lets her imagine things that might never happen in life, ठीक है, सोफी की इमेजिनेशन उसको ये अलाउ कर देते हैं सोचने के लिए जो कि कभी सच हो भी नहीं सकता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वो डिस्क्राइब करते हैं। क्या डिस्क्राइब करती है कि भाई वो ज़्यादा टॉल नहीं है, वो बहुत ही काइंड है और उसकी आंखें जो है ग्रीन है। मैंने जो है ऑटोग्राफ के लिए बोला था बट हमारे पास पेन नहीं था और हम जो है अगले हफ्ते मिलने वाले हैं, ठीक है, ये वाली सारी बात हो गई। चलो Next, did Goff keep his promise to Sophie, how do you know. देखो यहाँ पे एक्चुअल में जो सोफी होती है वो अपने भाई गॉफ से कहते हैं कि यार किसी को बताना मत। तो तुम्हें क्या लगता है क्या गॉफ ने किसी को नहीं बताया था, और तुम्हें ये कैसे पता चलता है कि गॉफ ने किसी को नहीं बताया था? तो गॉफ ने जो है अपना प्रॉमिस सोफी से नहीं रखा था, क्योंकि सोफी ने जो है, Sophie told Goff about her meeting with Danny Casey at Roy's, Roy's मतलब वही arcade. Goff told the story to Frank. देखो यहाँ पे क्या है, एक तो हमारा गॉफ है, ठीक है, ये हमारा गॉफ हो गया, उसकी बहन कौन है, सोफी है, ठीक है। Then दूसरी तरफ हमारी जो है वो क्या नाम था उसका, जेनिस, जेन्स, क्या नाम था यार, एक सेकंड मैं नाम भूल गया, हाँ ये रहा, जेंसी, यस जेंसी। दूसरा हमारा क्या था, ये हमारी जेंसी थी और उसका भी भाई था एक, कौन, फ्रैंक, ठीक है। तो जो सोफी और जेंसी है ये दोनों फ्रेंड है, और गॉफ और फ्रैंक जो है ये दोनों फ्रेंड है। तो सोफी ने क्या करा भाई, गॉफ को बताया, गॉफ ने जो है अपने फ्रेंड को बता दिया फ्रैंक को, फ्रैंक ने अपनी सिस्टर को बता दिया किसको, जेंसी को, ठीक है। तो the story Frank who in turn told his sister Jancy, उसने फिर क्या करा अपनी सिस्टर को बता दिया। However Goff never revealed the full story. देखो how ever जो गॉफ होता है वो पूरी स्टोरी नहीं बताता है कि अगले हफ्ते जो है ये डेट पे भी जाने वाले हैं, बट वो ये बता देता है कि हाँ जो है सोफी उससे मिली थी, ठीक है। As he didn't tell anyone about Sophie suppose to date with Danny, ठीक है। तो वो उसने ये नहीं बताया कि जो है सोफी उसको डेट करने वाली है। तो येस गॉफ ने जो है अपना प्रॉमिस नहीं रखा था, क्योंकि जो सोफी है, जो सोफी की फ्रेंड है एक्चुअली में जेंसी, वो आके उससे पूछ लेती है कि यार तू क्या उससे डैनी से मिली थी, यार कैसा रहा था मुझे बता। तो एकदम से वो कहती है कि यार इसको किसने बता दिया, गॉफ को नहीं बताना चाहिए था, ऐसी वाली बात हो गई थी, ठीक है भाई। तो यस उसने अपना प्रॉमिस नहीं रखा था। आगे देखो, why doesn't Sophie want Jancy to know about her suppose meeting with Casey, ठीक है। सोफी क्यों नहीं चाहती थी कि जेंसी को जो है उसकी मीटिंग के बारे में पता चले कि वो जो है कैसी से मिली थी। Jancy find out about Sophie's meeting Danny Casey and came to ask it if it is true, ठीक है। वो पूछने आते कि भाई ये सच है, सच भी है या नहीं है। She really curious, वो बड़ी क्यूरियस होती है। But Sophie is surprise and upset with Goff. Sophie बड़ी सरप्राइज हो जाती है और बड़ी अपसेट हो जाती है कि यार गॉफ ने क्यों बताया यार, नहीं बताना चाहिए था, वही वाली बात है। Sophie is worried that if she tells Jancy everything, Jancy will let everyone in the neighbourhood. वो ये उसको डर होता है कि अगर उसने जो है सोफी को डर होता है कि अगर मैंने जेंसी को सब कुछ बता दिया तो जो जेंसी जो है उसके नेचर की वजह से वो पूरे नेबरहुड के अंदर सबको बता देगी। So Sophie doesn't want to tell Jancy about her suppose meeting with Casey. तो इसलिए जो है सोफी नहीं चाहती थी जो उसकी मीटिंग कैसी से हुई है उसकी इमेजिनेशन में कि उसको पता चले, ठीक है भाई। तो यस, यही थे इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, यही थे हमारे पूरे चैप्टर। चैप्टर का मैंने सारा पूरा आप लोगों को समझा दिया, इमेजिनेशन इमेजिनेशन इमेजिनेशन। और 3-4 कीवर्ड्स मैं चैप्टर के आप लोगों को बता दूं। उसकी हरी आंखें, वो ज़्यादा लंबा नहीं था, वो बड़ा ही दयालु था, ठीक है, और ऑटोग्राफ नहीं था, ठीक है, ऑटोग्राफ नहीं ले पाए, पेन एंड पेपर नहीं था, और उसके बाद मेरी जो है अगले हफ्ते मीटिंग होने वाली है उससे, बट और उसकी इमेजिनेशन सारी, ठीक है। चलो I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियोस हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye bye and take care.